हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, मैं अखिलेश एक बार फिर आपसे अपने चैनल पर जुड़ता हूँ। चलिए दोस्तों, आज हम लोग नया टॉपिक डिस्कस करते हैं, भारत चीन सीमा विवाद। अभी हाल ही में 14 जून को हमारे भारत के 20 सैनिक सीमा पर शहीद हो गए हैं। क्यों चर्चा में है ये भारत चीन सीमा विवाद, इसके बारे में ज़िक्र करते हैं। तो चर्चा में क्यों है? भारत चीन सीमा पिछले महीने से तनाव में देखा जा रहा है, यानी भारत चीन सीमा पर पिछले महीने से तनाव देखा जा रहा है, जिसमें वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी लाइन ऑफ एक्शन कंट्रोल के साथ साथ कम से कम चार अलग अलग स्थानों पर इस तरह की घटनाएँ देखी गई हैं। चार अलग अलग स्थानों पर, उन चार स्थानों को देखते हैं। लद्दाख में पैंगोंग त्सो झील, गालवन घाटी और देम को देम चौक शामिल है। ठीक है, पैंगोंग त्सो झील, इसके जिक्र मैंने पिछले जब काला पानी का लेक का पूरा डाला था लेक्चर, उसमें किया था। गालवन घाटी जहाँ पे अभी ये लद्दाख का पूर्वी क्षेत्र है, यहीं पे भारत और चीन के सैनिकों के बीच में हाथापाई हुई, जिसमें से भारत के 20 सैनिक शहीद हुए हैं। और ग्लोबल टाइम्स ऑफ चाइना के अकॉर्डिंग बताया जा रहा है कि 43 सैनिक सोल्जर्स चाइना के भी हताहत हुए हैं। ठीक है, तो गालवन घाटी, देम चौक शामिल हैं। इन स्थानों पर चाइना के साथ काफी ज्यादा भी विवाद की स्थिति उत्पन्न हुई है। विदित हो कि चीन की जमीनी सीमा दुनिया के 14 देशों के साथ सटी हुई है। ये एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है ये लाइन। विदित हो कि चीन की जमीनी जमीनी सीमा दुनिया, जब भी कभी भी प्रीलिम्स या आप पीसीएस कोई भी ऐसा एग्जाम देंगे जहां पे स्टेप वाइज क्वेश्चन बन के आएंगे, ठीक है, दो तीन खंडों में आपको पता करना होगा कौन सा कथन सही है, कौन सा कथन नहीं सही है, नहीं उपयुक्त कथनों का उपयोग करके सही कूट का चयन करें, उसमें ये लाइन बन के आएगा, ये क्वेश्चन बन के आएगा। चीन की जमीनी सीमा दुनिया के कितने देशों, तेरह देशों के साथ सटी हुई है, ठीक है, ऐसे क्वेश्चन बन के चौदह देशों के साथ। तो ध्यान दीजिए कि आपको ये परफेक्ट करना है कि चीन की जो जमीनी सीमा है दुनिया के चौदह देशों के साथ सटी हुई है, जिनमें से अधिकार देशों के साथ उसके सीमा विवाद हैं, यानी अधिकांश देशों के साथ उसके सीमा विवाद हैं। भारत में चीन और की चौंतीस सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी सीमा पर कई बिंदु ऐसे हैं जहां दोनों देशों के बीच विवाद है। दरअसल लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक भारत और चीन के बीच कई बार ऐसी सीमा आती है जहां पर विवाद उत्पन्न हुए हैं। अभी कुछ समय पहले सिक्किम के नाथुला दर्रे के पास हुआ था, और इधर आप देखो पूर्वी लद्दाख में हो रहा है, गालवन घाटी में अभी पैंगोंग झील के पीछे हुआ कुछ ऐसे काफी दिनों से ये चलता, लगभग एक महीने से चलता हुआ आ रहा है।
बिंदु क्यों है? ये विवाद मुख्य रूप से एलएसी के साथ वाले क्षेत्रों में होते हैं, यानी लाइन ऑफ़ एक्शन कंट्रोल की, यानी कि वास्तविक नियंत्रण रेखा के आसपास के क्षेत्रों में होते हैं। एलएसी सीमांकन कभी नहीं किया गया, यानी लाइन ऑफ़ एक्शन कंट्रोल का सीमांकन कभी नहीं किया गया अभी तक। भारत चीन सीमा के पश्चिमी लद्दाख, मध्य हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, सिक्किम और पूर्वी अरुणाचल प्रदेश क्षेत्रों में लगभग दो दर्जन स्थानों पर विभिन्न विवाद विशेष रूप से सबसे अधिक है। कहाँ कहाँ पर है? यानी कि लद्दाख में है, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। इनमें सबसे ज़्यादा दो दर्जन से अधिक विवाद उत्पन्न है, ठीक है। इन देशों को सामना, आमना सामना होने की संभावना तब अधिक होती है। इन देशों को आमना सामना यानी कि युद्ध की स्थिति कब अधिक होती है? जब एक दूसरे के पेट्रोलियम इस स्थान पे पेट्रोलियम की तहजीब देते हैं। क्या होता है? ये फिंगर, वन फिंगर से लेके एट फिंगर तक डिवाइड है कुछ एरिया लद्दाख है, ठीक है। क्या होता है? वहाँ पर एक से लेके चार फिंगर तक इंडिया का अधिकार है और चार से लेके आठ फिंगर तक पाकिस्तान वो चाइना का अधिकार है। लेकिन जो पेट्रोलियम करते हैं, हम एक से लेके चार तक तो अपने स्वतंत्र हैं, उसके बाद चार से लेके आठ तक भी हम जा सकते हैं। लेकिन उस समय जाने की शर्त क्या होती है? उस समय जाने में शर्त यह होती है कि हम बिना हथियार के नहीं जाएँगे, मतलब कोई हथियार लेके नहीं जाएँगे। और जब पाकिस्तान, जब चाइना करता है पेट्रोलियम फिंगर चार पर, तो उसके भी लिए यही शर्त होती है कि आप बिना हथियार के यहाँ पे पेट्रोलियम करिए। ये होता है फिंगर चार तक, ठीक है। अब इसी के बीच में क्या होता है, कभी-कभी वो आते हैं जबरदस्ती और इससे कहते हैं कि चार के बाद आगे भी, यानी कि वो दो तक, फिंगर दो तक चाइना के लोग आने के लिए, चाइना के सैनिक आने के लिए हद करते हैं, यानी कि लड़ाई करते हैं। और इनफैक्ट अभी बताया गया है कि वो जो लठ होते हैं लाठी टाइप के, ठीक, उनमें से कांटे लपेट के लाए थे और भारत की सैनिकों के ऊपर उसी से वार किया गया, ठीक है। तो देखते हैं इन दोनों दोनों देशों का आमना सामना होने की संभावना तब अधिक होती है जब विवाद स्पष्ट क्षेत्रों में गश्त दल सीमाओं को लांघ कर अपने अपने दावे पेश करने लगते हैं। जहां पे विवाद होते हैं उसको लांघ कर अपने अपने दावे पेश करने लगते हैं। प्रोटोकॉल ने 2015 और 13 में 2013 में ऐसी घटनाओं को रोकने के लिए संबंधों के विस्तार पर सहमत व्यक्त की थी। प्रोटोकॉल, एक प्रोटोकॉल बनाया गया था, दोनों देशों के बीच कई सारी आपसी वार्तालाप हुई है, जिसमें 2015 और 2013 में एक ऐसी घटना को रोकने के लिए संबंधों को विस्तार नियमों पर सहमत व्यक्त की गई थी कि की थी, ठीक है, लेकिन हमेशा की तरह इसका पालन नहीं किया जा रहा है। दरअसल हो क्या रहा है कि भारत इंडो चाइना वार जब 1962 हुआ था, उसके बाद से धीरे धीरे आपस में बातचीत चल रही है, जिससे हमारा अक्साई चीन, जो हमारा भारत का हिस्सा है, पाकिस्तान चीन के कब्जे में है, ठीक है, उसी के बाद से भारत ने और चाइना ने आपसी वार्तालाप किया। उसके तहत ही बताया गया था कि आप हमारी सेना में के तहत कभी गोलाबारी नहीं करेंगे, ना हम आपकी तरफ़ से करेंगे। मतलब एक दूसरे की तरफ़ से गोलाबारी। और इसी के लिए चाइना ने क्या किया, आपसी हाथापाई स्टार्ट की है। और इसी की वजह से हमारे बीस सैनिक शहीद हुए हैं। ठीक है तो ये पूरा भारत और चीन के बीच का जो सीमा विवाद है, उसका डिस्कशन था। दोस्तों, अगर चैनल अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू दोस्तों, बाय, गुड नाइट, जय हिंद दोस्तों, बाय बाय।